इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं दुनिया के एक ऐसे समंदर की जो सबसे ज्यादा विवादों में रहता है। वैसे भारत से ये समंदर है तो बहुत दूर, लेकिन वहां होने वाले कॉन्फ्लिक्ट से भारत भी अछूता नहीं है। इस समंदर का नाम है साउथ चाइना सी और समुंदर के नाम में ही चीन है, तो इसके साथ होने वाले विवादों में, झमेलों में, बखेड़ों के पीछे भी सिर्फ और सिर्फ यही एक नाम है, यही एक देश है। लेकिन अब ये झमेले बढ़ते जा रहे हैं और अब हालात जो है वैसे बन गए हैं कि लग रहा है कि एक नई जंग शुरू होने वाली है। सवाल उठता है कि क्या साउथ चाइना सी में जंग होने वाली है? क्या वजह है कि एशिया के इस रीजन में लड़ाई की आहट सुनाई दे रही है? सवाल यह भी है कि अगर लड़ाई होती है तो इसका स्केल कितना होगा, असर कितना होगा और क्या भारत पर भी इसका असर पड़ेगा? दोस्तों, इन सारे सवालों का जवाब आपको मेरे इस आज के वीडियो में मिलने वाला है।
साउथ चाइना सी को लेकर एक बार फिर टेंशन बढ़ गई है। आमने सामने हैं चीन और Philippines. United States Institute of Peace समेत दुनिया के कई थिंक टैंक्स की रिपोर्ट इस टेंशन को वॉर की तरफ जाता बता रही है। साउथ चाइना सी को लेकर चीन और फिलीपींस के बीच विवाद कोई नया नहीं है, लेकिन अब ये एक्सेलरेट होता नजर आ रहा है। खतरा कितना बढ़ चुका है यह आप फिलीपींस के प्रेसिडेंट फर्डिनेंड मार्कोस जूनियर की जुबानी सुनिए।
The threat has grown. Um, and since the threat has grown, we must uh, do more to, to defend our, our uh, territory. What we people, people are seeing uh, is that a more robust defense of our, of our territorial rights uh, as uh, recognized by the international community through international law, through the UNCLOS.
तो अभी ये हुआ कि यूएस के foreign secretary Tony Blinken Philippines दौरे पर थे। मनीला में उन्होंने प्रेसिडेंट मार्कोस समेत कई नेताओं से मुलाकात की। इसके साथ ही यूएस फिलीपींस के बीच म्यूचुअल डिफेंस डील पर भी मुहर लगाई गई। यह डील साउथ चाइना सी में फिलीपींस को हर तरह के हमले से बचाने की अश्योरिटी देता है। इस डील के बाद टोनी ब्लिंकन ने स्टेटमेंट देकर यह साफ कर दिया कि अमेरिका फिलीपींस पर अटैक को बर्दाश्त नहीं करेगा।
These waterways are critical to the Philippines, to its security, to its economy, but they're also critical to the interests of uh, the region, uh, the United States, uh, and the world. Uh, it's why we stand with the Philippines uh, and stand by our ironclad defense commitments, including under the Mutual Defense Treaty. Article 4 extends to armed attacks on the Filipino Armed Forces, public vessels, aircraft, including those of its Coast Guard, anywhere in the South China Sea.
Um, most important is we stand together in our determination to uphold international law uh, for the Philippines, for everyone else, against any provocative actions.
Tony Blinken ने साफ साफ चीन को चेतावनी दे डाली। ब्लिंकन की चेतावनी चीन को फिलीपींस की तरफ नजरें उठाने से पहले सौ बार सोचने की थी। जाहिर है अमेरिका के स्टेटमेंट के बाद चीन भी भड़क गया। उसने यूएस और फिलीपींस के बीच हुई इस डिफेंस डील पर अपना विरोध दर्ज कराया। इसके साथ ही उसने यह भी कहा कि अमेरिका को साउथ चाइना सी में दखल देने का कोई अधिकार नहीं है।
यानी इस कॉन्फ्लिक्ट को लेकर फिलीपींस, अमेरिका और चीन तीनों के बयान आ चुके हैं। अब पहले आपको यह बता दूं कि अमेरिका और फिलीपींस के बीच ये जो डिफेंस डील हुई है वो क्या है और उसके मायने क्या हैं।
एक्चुअली यूएस फिलीपींस के बीच हुई ये डील कोई नई डील नहीं थी। दोनों देशों के बीच ये डील 1951 में हुई थी। इस डॉक्यूमेंट को देखिए, ये फिलीपींस गवर्नमेंट का गजट पेपर है। क्या लिखा है देखिए, लिखा है mutual defence treaty between the Republic of the Philippines and the United States of America, August 30, 1951। यानी इस म्यूचुअल डिफेंस डील पर पहली बार अमेरिका और फिलीपींस ने 30 अगस्त 1951 को साइन किए थे। इस डील के बारे में अमेरिका के डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट्स की वेबसाइट में क्या लिखा हुआ है वो भी दिखाता हूं। ऊपर हेडिंग लिखी है यूएस कलेक्टिव डिफेंस एग्रीमेंट्स। इसी में अमेरिका के कई देशों के साथ हुई डिफेंस डील की जानकारी दी गई है। इसी में तीसरे नंबर पर सब हेडर है, देखिए लिखा है फिलीपींस ट्रीटी बायलैटरल यानी द्विपक्षीय। और क्या लिखा है? लिखा है कि 30 अगस्त 1951 को साइन की गई इस ट्रीटी में जो पार्टी हैं उन पर अगर प्रशांत महासागर क्षेत्र में हमला होता है या दोनों में से कोई पार्टी खतरे में आती है तो दूसरी पार्टी भी इसे अपने ऊपर हमला मानेगी और इससे साथ मिलकर लड़ेगी। और अब ब्लिंकन के मनीला विजिट में जो डील साइन हुई है वो 1951 की डील का ही एक्सटेंशन है।
तो ये क्लियर है कि अमेरिका और फिलीपींस के बीच कोई नया समझौता नहीं हुआ है। हाँ, ये जरूर कहा जा सकता है कि आज के हालात के मुताबिक दोनों देशों ने इस डील को नए सिरे से मजबूत बनाया है और इसका साउथ चाइना रीजन पर बहुत जबरदस्त इंपैक्ट पड़ रहा है। तभी तो चीन को इससे चिढ़ मच गई है। चीन और फिलीपींस के बीच आखिर विवाद क्या है ये बताऊंगा दोस्तों, लेकिन पहले आपको दोनों देशों के बीच चल रही तनातनी की कुछ तस्वीरें दिखाता हूं, कुछ सबूत दिखाता हूं, जिससे आपको इसका, इस बात का अंदाजा होगा कि मामला कितना बढ़ चुका है और क्यों मैं ये कह रहा हूं कि जंग की तरफ जा सकता है।
ब्लूमबर्ग की इस हेडलाइन को पढ़िए। फिलीपींस के प्रेसिडेंट मार्कोस जूनियर कह रहे हैं कि फिलीपींस लड़ाई के लिए किसी को उकसा नहीं रहा है, लेकिन दुनिया जानती है कि चीन को किसी से भिड़ने के लिए किसी तरह के उकसावे की जरूरत नहीं है। इस खबर को देखिए, ज्यादा पुरानी नहीं है। 5 मार्च को साउथ चाइना सी में चीनी कोस्ट गार्ड के शिप ने फिलीपींस के शिप को टक्कर मार दी। साउथ चाइना सी में चीन की गुंडागर्दी की तस्वीरें बहुत आम हैं। इस वीडियो में देखिए, ये जो दो व्हाइट शिप आपको नजर आ रहे हैं वो चीनी कोस्ट गार्ड के शिप हैं। दूसरी तरफ फिलीपींस की एक बोट है। चीनी कोस्ट गार्ड दोनों तरफ से उस बोट को घेर कर उस पर पानी की तेज धार मार रहे हैं।
ऐसा ही एक और वीडियो है, इसमें चीनी कोस्ट गार्ड ने अपने शिप को बोट से लगभग टकरा ही दिया था। इसके साथ ही वो वाटर कैनन का भी इस्तेमाल कर रहे हैं। 5 मार्च की घटना के बाद फिलीपींस के प्रेसिडेंट ने चीन को वार्निंग दी थी कि इस तरह की गलती बड़ी लड़ाई में बदल सकती है।
लेकिन सही बताऊं तो चीन उसी का इंतजार कर रहा है। चीन को उस दिन का इंतजार है कि जब ताइवान, जापान, फिलीपींस जैसे जो देश हैं उसकी इस बदमाशी और गुंडई के खिलाफ कोई एक्शन ले, उसे मौका मिल जाए हमला करने का। तभी तो वो लगातार इस तरह से इन देशों के शिप्स का रास्ता रोकता है, टक्कर मारता है, पानी की बौछार करता है, परेशान करता है, ताकि कोई ना कोई वो एक्शन ले और उसके बाद रिएक्शन में ये जंग छेड़ दे। अब मैं आपको बताता हूं कि चीन और फिलीपींस के बीच विवाद की वजह क्या है।
बेसिकली ये दोनों देशों के बीच का टेरिटरी कॉन्फ्लिक्ट है। चीन को लगता है कि साउथ चाइना सी का ज्यादातर हिस्सा उसका है। इस मैप को देखिए, ये मैप बताता है कि साउथ चाइना सी में कौन सा देश कितने एरिया का दावा करता है। कई देश हैं इसमें, वियतनाम है, मलेशिया है, ब्रुनेई है, लेकिन अभी बात चीन और फिलीपींस की करते हैं। अब देखिए इस मैप में ये जो लाल लाइन दिखाई दे रही है, इसे चीन अपना बॉर्डर मानता है। जरा सोचिए, चीन की लैंड बाउंड्री कहां खत्म हो रही है, लेकिन उसने जो अपनी सी बाउंड्री बनाई है वो फिलीपींस, ब्रुनेई, मलेशिया, वियतनाम तक की लैंड बाउंड्री के बिल्कुल नजदीक से गुजरती है। जाहिर है इससे दूसरे देशों को परेशानी तो होगी ही।
मेन डिस्प्यूट जो है ना, उसके बारे में आप जानेंगे तो आप समझ जाएंगे कि क्यों इसकी वजह से दोनों देश अक्सर आमने सामने आ जाते हैं।
स्पार्टली आइलैंड को लेकर चीन और फिलीपींस भिड़ते रहते हैं। चीन इसे अपना एरिया बताता है तो फिलीपींस अपना। इस मैप में जो आप डॉट्स देख रहे हैं वो स्पार्टली आइलैंड्स हैं। ये कई आइलैंड्स का एक समूह है। इसी स्पार्टली आइलैंड के पास है सेकेंड थॉमस सोल। ये पानी में डूबा हुआ एक टापू है। यहाँ एक पुराना जहाज भी है, नाम है सियरा माड्रे। ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर का जहाज है और अमेरिका ने वियतनाम वॉर में इसका इस्तेमाल किया था। 1970 में अमेरिका ने इसे वियतनाम को दे दिया। 1975 में ये शिप फिलीपींस को मिल गया। जहाज एक कबाड़ बनता जा रहा था। 1999 में फिलीपींस ने इस जहाज को जानबूझकर फिलीपींस के कोस्ट के 160 किलोमीटर दूर सेकंड थॉमस शॉल के पास छोड़ दिया। चूंकि ये पानी में डूबा हुआ टापू ही है, इसलिए शिप कहीं बहकर नहीं जाता। तो 1999 से ही फिलीपींस ने इस पर कोस्ट गार्ड की एक चौकी बना रखी है, जिसका चीन विरोध करता रहता है। समय समय पर फिलीपींस इस जहाज की मरम्मत भी करवाता रहता है। इस जहाज के लिए जब भी फिलीपींस सप्लाई भेजता है तो चीन के कोस्ट गार्ड्स उसका रास्ता रोक देते हैं। इसके अलावा चीन ने इस रीजन में आर्टिफिशियल आइलैंड बना लिए हैं। वहां एक रनवे बनाकर उसने अपने सैनिक भी तैनात कर दिए हैं। इससे दोनों देशों के बीच तनातनी बढ़ गई है।
अब आपको बताता हूं कि चीन और फिलीपींस के इस विवाद के बीच में भारत का रोल क्या है। आप ये तो जानते ही हैं कि चीन और भारत के बीच भी सीमा विवाद है। लद्दाख से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक दोनों देश एक दूसरे के आमने सामने हैं। कई बार तो दोनों देशों की सेनाएं भी आपस में भिड़ चुकी हैं। तो चीन और फिलीपींस के इस विवाद में भारत का रुख फिलीपींस की तरफ है।
हालांकि उसने कभी ऑफिशियली स्टेटमेंट भारत की तरफ से दिया नहीं गया है उस पर, लेकिन भारत की जो नीति है वो फिलीपींस समर्थन करने वाली है।
फिलीपींस ने भारत से 375 मिलियन डॉलर में ब्रह्मोस मिसाइल की डील की है। भारत ने फिलीपींस को इसकी सप्लाई भी शुरू कर दी है। इसके अलावा फिलीपींस भारत से और भी कई डिफेंस प्रोडक्ट्स खरीदना चाहता है। इनमें ध्रुव एम के थ्री हेलीकॉप्टर और लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस भी शामिल है।
दोस्तों, एक और बात बताता हूं, वो ये कि चीन की साउथ चाइना सी रीजन में किसी भी देश की चीन की नहीं पटती। वो अक्सर इस रीजन के सभी देशों को धमकाता हुआ, हड़काता हुआ रहता है। तो अगर साउथ चाइना सी में चीन और फिलीपींस के बीच लड़ाई छिड़ती है तो फिलीपींस की मदद के लिए अमेरिका ने तो ऐलान कर दिया है। यकीन मानिए और भी कई देश हैं जो चीन के खिलाफ खड़े हो जाएंगे, तो चीन की मुश्किल बढ़ने वाली। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और जिन दोस्तों ने अब तक Defence Detective को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई आपसे अनुरोध है कि जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारे द्वारा अपलोड किए गए हर नए वीडियो की जानकारी नोटिफिकेशन में मिल जाए। और हाँ, अब मैं फ़ैन कॉल पर आ गया हूं, तो अगर आप चाहते हैं डायरेक्टली मुझसे बात करना वीडियो कॉल के थ्रू, तो फ़ैन कॉल ये सुविधा उपलब्ध करा रहा है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां जाकर आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये एक पेड सर्विस है तो इसके लिए आपको थोड़े पैसे देने पड़ेंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि आप मुझसे बात करें, सवाल पूछें, उसका जवाब जानें, तो आप फ़ैन कॉल के जरिए मुझसे संपर्क कर सकते हैं। जल्द मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।